वेल्कम बैक माई चाइनल नाहित खान पुरूलोग चलिए दोस्तों आज हम सीम, आलू और मतर की सब्सी बनाएंगे वो भी यू स्टैल से दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ये कहना चाहती हूं कि आप मेरे वीडियो को पूरा लास्ट कर देखें और हमारे चा तो फ्रेंट टू स्टार्ट रेसीपी तो चलिए दोस्तों आज हम मतर सीम और आलू का सब्सी मिक्स सब्सी बिनाएंगे और हम चलिए दोस्तों अधरक अलहसुन को अच्छे से पहले हम ग्रैंड कर लेते हैं और हमारे कुछ ड्राइ मसाले हैं टैर्मेरिक पौडर और मिक् कर दोसार हम साल्ट उसमें點 करेंगे तो चलिए दोस से पहले हम अपने सब्सी सब्सक्राइब कर लेते हैं चल्य चलिए फटत को और मटर को अच्छे से वाश कर लेते हैं पहले वह दोस्तों हम इसे वाश कर लेके अपने पॉलिये भाटए मटर कौर्ण कि I am कि पिछली दोस्तों वाट डिमेटर सीम आलू में वाटर एड़ करके समच से स्वाउच कर लेते हैं अच्छे स्वाउच करना है दोस्तों बहुत से लोग ऐसे होते हैं सब्जी काटने से पहले वाउच कर लेते हैं वही तरीका अच्छा होता है दोस्तों मैंने पहले काट लिया था तब मुझी आ रहा है दोस्तों मैं तो बूल रहे हैं कि वाउच कर लेती हूँ उसके बाद बड़ कोई बात नहीं ऐसे भी धोना है ऐसे भी दुख वाश करना वह तो गया है तो दोस्तों हमने एक पानी से वाउच कर लिया था अब यह दूसरा पानी लिये हैं और इस सिर्फ मेटर आलू और सीम को वाश करें लिए दोस्तों क्या है लग मेटर आलू और सीम की यह जो खाने में हमें बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि इसमें में मटर का पेवर मीलेगा दोस्तों आलू का सीम का और कौरेंडर लेस्ट समने इसमें डाल आइड किया है इतने सारे चीजों का हमें प्लेवर मिलेगा मुझे तो मिली जूली सबजी बहुत मस्त लगती दोस्तों, आप लोगों को कैसा लगता है? कमेंट करके में बताईए गए मुझे बहुत ही पसने है मुझे बहुत ही पसने है मिक्स रेज़ोटेबल सब्ची तो देखे दोस्तों, हमने अच्छे तरह से पूरा वाश कर लिया है हमार मैटर आलू और सीम की सब्ची को चलि दोस्तों, नेक्स्ट प्रोसेस के लिए हम चलते ही हम अपना एक पैन चड़ाते हैं तो फ्रेंड हमारे पैन गर्म हो चुके है अब हम इसमें रिफाइंड ओयल एड़ करेंगे रिफाइंड ओयल हमारा वोरा का दर्म हो जाएगा तो हमने जो अपना सीम आलू और मेटल की सब्ची को रखा था उसे हम इसमें डाल के प्राइं करेंगे पर मटल को हम फ्राइं करेंगे दोस्तों मटल को अभी अलग कर लिए हैं सिर्फ हम सीम आलू को ही प्राइं करेंगे मटल को प्राइं नहीं करना है तो यह देखिए दोस्तों में जो वोश किया था अब हम इसमें जाल के बाद के बाद हम अच्छे तरफ के खिला लेंगे निक्स करने के बाद हम थोड़ा सा स्टाल टाइप करेंगे विमाली के लिए निक्स का दाएप करें लिए पांच विर नीक्स के लिए ऄंच द्राइंगे तो यह दूस्तों हमारे प्रे फ्राइब करनाएं इसे जितना अच्छा खिला करेंगे बाद हमारा विमाली फेश्टी बढ़े रहा है प्रोसेश होता ही है दोस्तों कि हमें प्राइ इसका करना है तो चलिए दोस्तों हमारे लीम और अच्छा से प्राइब हो चुके हम इसे बाहर निकाल देते हैं प्राइब दोस्तों हम बाहर निकाल देते हैं अच्छा प्राइब दोस्तों हम दो करने में अच्छा चाहिए दोस्तों हमारा जीम और अलुप्राइब चुके हैं हम फिर्स अपने पैन में ऐल और काया करें हैं ओज़ा सा कडाई को हम थोड़ा सा और गल देते हैं कि अम्ने अप्राइब करके स्टों कर दिया था हुए हमारा शुक्राइब फरेंद तह्म पीसु ठंडर हो गया है तो छलीए दोस्तों हमारे और्म होगते हैं जो उनिकाल क शौच जोखः होनी था, मुझे तो शौट था, एरहौसटेज बनी था, एन तो कि हमाला एरहोस्टेज में हमारा करें और मेरे पापा नहीं चाहते था, वह जोदा था, उसे दिश हो आथा, चाहतिमे ISPS, मेरे पापा ही चाहती हो, तो उ मैं फिर पैले में शौटरॉ इसलीयों दोस्तों, हम अअपना कॉमने जॉह मिर्स संपर्यों देते हnd . जो बशिकर हमने तुली देटाद करें, आपना अर्चाना आन्य। पो कड़ीछ Better Benjamin onहों करें, जिल्डूर्ण करें करनों कि बातक हम अपने मैपाले अय करें अथे लिगे कि पहले हमारे परीन ये पल्द में करते हैं तो दोस्तों हमारे प्यास गॉल्डिन गॉर्ण होगी चलिए है अब हम इसमें जो फ्राइट है स्रीम और आलू इसे अंद इसमें एड़ कर दिना करने के बाद इसमें करते हैं हमारा है कश्मीरी लाल मिर्ष धन्या के पौडर हल्दी का पौडर जीरा गुल्फी चाट मसाला मैगी मसाला और अब धन्या के पौडर तो यह और स्वाचल का नमक भी रखा है तो अचलिए दोस्तों हम सारु स्विखे मालाग मसालों को इसमें आड़ कर देते हैं वास यहां पर नमक को कम करूंगी दोस्तों सारे मसालों और नमक को कम कर लें और हमने जो मतर को शीला घा उसे यह देखे रोखोंगी इस मतर को हमने वाश करके और हम अपने मतर और सुरी दोस्तों पीम और आभी को अभी में आज करें इसमें मतर को इसमें करें हम अपने सारे मतर को अने पैन में आज कर रहे हैं विद्स पर यह जाते हैं आए प्रॉब्लम होती है बद पीबी बना रहे हैं करें देखिए हम ने सारे मतर की एड करने है जब दोस्तुमें हम थोड़ा सा अधर अल्यासन का पेष्ट इसमें एड करें और यह टमाटर है हम जूसे चौप करके हम अपने मतर आलू के करें तो चलिए दोस्तों हम घैस के फ्लेम को मीडियम कर दें और यह दिके हमें कट्री जो टमाटर लिये थे इसे हम अपने सब्सक्राइब कर दें और हम इसमें फ़ोड़ा सा पानी वाटर आड करके हम चाजर हम पिली सुखने के लिए ठोड़ेंगे तो चलिए दूस्तों हमारी मिक्स सब्जी कैसे बनी है मिक्स बैजिटेबल तो चलिए प्रेम्स हम अपने गैस के फ्लेम को लो कर लेते हैं और हम अपने मिक्स बैजिटेबल को हम इस कुकर में एड करते हैं कुकर में क्या है कि दोस्तों हमारे प्रेशर कुकर में सब्जी तीन सी टी आते ही अच्छा से गल जाते हैं दोस्तों सॉफ्ट हो जाते हैं तो हम गैस को बरबाद नहीं करेंगे और हम अपने पैन में नहीं बना करके हम इसे प्रेशर कुकर में आड़ करेंगे और हम तीन सीटी का आने का वेट करेंगे फिर देखेंगे कि हमारा मिक्स सब्जी कैसा बना है तो चलिए दोस्तों पटफट हम अपने पैंसे सारे सब्जी को अपने प्रेशर कुकर के अंदर एड़ कर लेते हैं चलिए दोस्तों हमारे सारे सब्जी प्रिश्र कुकर में एड हो गए हैं अब हम इसमें डगकन लगा करके तीन सीटी आने का बेट करेंगे उसके बाद देखेंगे हमारे सब्जी कैसा बना है हमारे मटर मालू अच्छा दल चुके हैं शमयां और फूकर में पाश मिनट के लिए और चुक करके तब पानी को थोड़ा सा उखा लेंगे तो देखेंड हो प्रेश्र कुकर में हमने बनाया है और प्रेश्र कुकर में सिर्थी है तो यह देखिए दोस्तों हमारा तो सीम मैंटर आलू अच्छे तो सॉफ्ट हो चुके हैं बट मुझे यहां पर 5 मिनट को खोने के लिए फोड़ना हो गया इसे और मैं इसे च्छाहर कर लूंगी ताक्या हमारा हमारे मैंटर आलू में और ज्यादा टेस्ट आ जाए तिए दे प्राइब कर जाते हैं उसके बाद आगे को प्रोस्तों दिखाएंगे कि क्या करना है हमें इसमें तो फ्रेंड्स हमारे पांच मिनेट हो गया है हमारी सब्जी मिच्स वेजिटेबल बन के फूरे तरह से प्लाइब है और यह प्राइब यूंस हो कितना टेस्टी और कितना अच्छा कलर इसमें आया है देखिए मैं जूम करके दिखा रही हूं इसमें स्टीम आजाती हो तो दूला हो जाता हमारा टेल यह दूखिए इतना अच्छा हमारा सीम आलू और मटर का सब्जी है वाव वेरी वेरी टेस्टी और यम्मी भी है है अरे कहना क्या चाहते हो हम अच्छा का लगा लेते ही तो दोस्तों निया पर पैन चड़ाया और इसमें थोड़ा से साबुत जीरा डाले और डालने के बाद चटक जाएगा तब हम इसे अपने सब्जी में मिक्स कर देंगे वह क्या है दोस्तों के च्छा का लगाने से हमारा टेस्टी में हमारा आ बनाट च्छा कोगं से जीरा में पर में ऐसा कर सोटने लुद्टी में मां चिंट लगा लिए और में को अथ्य से आइख करल को दोस्ति TP कि यह वटा-पद परोस्ते हैं खाने के लिए इसरी चापाती में पूरी में किसी चीज में भी खाए चावल में खाए दोस्तों बहुत ही टेस्टी लगेगा यह मिख सब्जी है और अभी तो रुको ट्लाइमाक्स अभी बाकी है तो यह देखे दोस्तों हमारे मटर आलू और सीम के सब्जी मिक्स सब्जी बन करके पूरे तरह से तयार है और हमने इसमें हम पर से आमल का क्रीम दीया है दूस्तों देखे दोस्तों सब्याइब करें और हमारे भी घंटी को भी सब्से पहले आप लोगों तक पहुंचे तो अलाफे prol झाल